चलो अब दोबारा कंटिन्यू करते हैं वहीं सिद्धांत से। ठीक है, तो अभी हमने सिद्धांत की डेफिनेशन बताई कि सिद्धांत क्या होते हैं, जो परीक्षणों द्वारा परीक्षा किया गया हो और अनेक हेतुओं द्वारा सिद्ध किया गया हो। बहुत सारे रीजंस हमारे को पता हो उसके पीछे के, और बार बार एक्सपेरिमेंट करके प्रूफ किया गया हो, वही हमारा एक थ्योरी बनती है, वही हमारा एक लॉ बनता है। ठीक है, अब सिद्धांत कितने प्रकार के होते हैं, यहाँ पे गिवन है सिद्धांत चार प्रकार के हैं। ठीक है, अब कौन से कौन से हैं? सर्व सर्वतंत्र सिद्धांत, परितंत्र सिद्धांत, अधिकरण सिद्धांत और अभय उपगम सिद्धांत। कौन से चार प्रकार के हैं? सर्वतंत्र, परितंत्र, अधिकरण और अभय उपगम। ये चार प्रकार के सिद्धांत हैं। चार प्रकार के सिद्धांत हम कैसे याद कर सकते हैं? अभय को, अभय का अधिकार है सभी परि पर, ठीक है, सर्व परि पर अभय का अधिकार है। इसका हम एक निमोनिक है, यहाँ पे लिखा नहीं है, आप अपने पास लिख लेना। अभय का अधिकार है सभी परि पर, ठीक है, सर्व परि पर, ठीक है, सर्व का मतलब सभी होता है ना, तो सभी परि पर या फिर सर्व परि पर, ठीक है। तो हमारा अभी फर्स्ट सिद्धांत देखते हैं क्या है, सर्वतंत्र सिद्धांत। सर्वतंत्र सिद्धांत में क्या आता है? जो सूत्र सभी शास्त्रों में सर्वसम्मति से प्रसिद्ध हो, उसे सभी एक मत हो, उस सिद्धांत को सर्वतंत्र सिद्धांत कहते हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ? जो सूत्र मतलब जो भी हमने एक हाइपोथेसिस ली है, सूत्र का मतलब यहाँ पे समझ लो कि एक लाइन में दिया गया स्टेटमेंट, तो यहाँ पे क्या है, सूत्र का मतलब एक हमने हाइपोथेसिस ली, अब हमें उसे प्रूव करना है, हम उसे सिद्धांत कैसे मानेंगे? जो सूत्र सभी शास्त्रों में, मतलब जिन जो भी शास्त्र है, चाहे आयुर्वेद शास्त्र है या कोई और शास्त्र है, उन सभी शास्त्रों में सर्वसम्मति से प्रसिद्ध हो, मतलब सभी की सम्मति से, मतलब सभी की आ, सभी ने अलाउ किया हो या फिर जिसके सबको परमिशन अलाउड हो, उससे प्रसिद्ध हो, मतलब एक तरह से आ, सभी ने एक्सेप्ट किया हो जिस सिद्धांत को, सभी एक मत हो, मतलब सभी सभी शास्त्रों का एक मत हो, मतलब एक ही डिसीजन हो, उसे सर्वतंत्र सिद्धांत कहते हैं। अब देखो इसे नाम से पता चल जाएगा, सर्वतंत्र नाम से पता चलता है ना कि सभी तंत्रों में, तंत्र मतलब होता है शास्त्रों में, सभी शास्त्रों में जो आ, एक कंक्लूजन जो निकल के आता है उसे सर्वतंत्र सिद्धांत कहते हैं। जो सूत्र सभी शास्त्रों में, सभी शास्त्रों में सर्वसम्मति से, मतलब सभी के आ, सभी मानते हैं या फिर सभी से अलाउड है, वह सिद्धांत सर्वतंत्र सिद्धांत कहलाता है। अब इसका एग्जाम्पल गिवन है, जैसे प्रत्यक्ष को सभी आयुर्वेद के ग्रंथों में प्रमाण माना गया है।
आप सब न्यू स्टूडेंट्स हैं, आपको पता नहीं होगा या थोड़ा बहुत क्या क्लास में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मिला हो, तो हमारे प्रमाण गिवन है, ठीक है। तो उसमें प्रत्यक्ष प्रमाण आता है, अनुमान प्रमाण आता है, आप्तोपदेश आता है, युक्ति आता है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे प्रमाण आते हैं। पर सब आ, सभी जैसे आयुर्वेद के ग्रंथ है, कौन से कौन से ग्रंथ होंगे, बृहत्तरी में चरक संहिता है, सुश्रुत संहिता है, अष्टांग हृदय है, पर सभी आ, जो प्रमाण मानते हैं वो कुछ कुछ अलग अलग है। जैसे युक्ति प्रमाण चरक ने माना है पर सुश्रुत ने नहीं माना, पर प्रत्यक्ष ऐसा प्रमाण है जो सभी को मानते हैं, मतलब जो हमने देख लिया वो तो हमारे को मानना ही पड़ेगा ना। तो प्रत्यक्ष को सभी आयुर्वेद के ग्रंथों ने प्रमाण माना गया है। या फिर सर्वतंत्र सिद्धांत तुम ऐसे देख लो कि चक्षु इंद्रियों से रूप का ग्रहण होता है, मतलब आंखों से हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देखते हैं, चक्षु इंद्रियों से रूप का ग्रहण होता है, तो ये सर्वतंत्र सिद्धांत है। इस सिद्धांत को सब मानते हैं, चाहे आयुर्वेद का ग्रंथ हो, चाहे तुम्हारा मॉडर्न का भी ग्रंथ हो, वो भी मानते हैं ना ये अ, अ, सिद्धांत को। तो ये सर्वतंत्र सिद्धांत हो गया, जिस सिद्धांत को सभी एक मत से, मतलब सभी को एक डिसीजन से मानते हो, सब उसे फॉलो करते हैं, ठीक है। अब प्रतितंत्र सिद्धांत होता है सेकंड, तो इसका मीनिंग क्या होता है, किसी सूत्र तत्व विषय पर शास्त्रों में भिन्न भिन्न मत होना प्रतितंत्र सिद्धांत कहते हैं। अब यहाँ पे देखो सर्वतंत्र में लिखा था ना सर्वतंत्र, जो सभी के, सर्व का मतलब सभी होता है, तो यहाँ पे गिवन था सर्वतंत्र, यहाँ पे प्रतितंत्र गिवन है। प्रति मतलब होता है आ, किसी भी जगह से ऑपोजिट जाना, ठीक है। अनुलोम प्रतिलोम तुम आगे पढ़ोगे, ठीक है। तो उसमें प्रति का मतलब होता है जब किसी भी चीज कोई एक डायरेक्शन में जा रहा है और उसके ऑपोजिट जब जाने लगे ना तो उसे, ठीक है, परितंत्र प्रतितंत्र का क्या मतलब हुआ, जब कोई एक डायरेक्शन में जा रहा हो उसके ऑपोजिट में जाए तो उसे प्रति कहते हैं। और तंत्र मतलब समझ आ गया कि कोई ऑपोजिट तंत्र है उसके अगेंस्ट, तो ठीक है। इसका मीनिंग क्या हुआ, किसी सूत्र तत्व या विषय, विषय मतलब किसी भी जो हमारा सब्जेक्ट है, और तत्व, तत्व का मतलब किसी भी एक चीज पे जो हम बात कर रहे हैं, तो किसी सूत्र तत्व विषय पर शास्त्रों में भिन्न भिन्न मत हो। तो अब ये कैसे पता चलेगा भिन्न भिन्न मतलब, मतलब डिफरेंट ओपिनियंस हो, तो उसे परितंत्र सिद्धांत कहते हैं। अब जैसे इसका एग्जाम्पल है, दोष कितने होते हैं, तो चरक ने, हमारे आचार्य चरक ने दोष तीन माने हैं, वात पित्त और कफ। जबकि आचार्य सुश्रुत ने दोष चार माने हैं, उन्हें उन्हें वात पित्त कफ के साथ रक्त को भी दोष माना है, ठीक है।
तो ये परितंत्र सिद्धांत हो गया कि कैसे परितंत्र हुआ, दोष चरक के अनुसार तीन है और सुश्रुत के अनुसार चार है। तो ये सभी शास्त्रों में एक मंत्र नहीं रहा ना, अलग अलग उनका मत हो गया, अलग अलग उनका थिंकिंग बन गया, तो यहाँ पे परितंत्र सिद्धांत बन गया ये, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारा थर्ड है अधिकरण सिद्धांत, ठीक है। अधिकरण सिद्धांत क्या होता है, जिस विषय का प्रकरण चल रहा हो उसके द्वारा दूसरे का दूसरे अधिकरण का भी ज्ञान हो जाना अधिकरण सिद्धांत कहलाता है। अब अधिकरण सिद्धांत का क्या मतलब हुआ, अधिकरण ना कई बार आएगा जब तुम पढ़ोगे ना, padarth vigyan पढ़ोगे या फिर आगे जब पढ़ोगे, तो अधिकरण का मतलब हम ऐसे ले सकते हैं किसी भी चीज को ओवरटेक करना, ठीक है। तो जिस विषय का प्रकरण चल रहा हो उसके द्वारा दूसरे का अधिकरण भी, अधिकरण का भी ज्ञान हो जाना, मतलब तुमने एक चीज बताई उससे तुम्हारे को दूसरे का भी ज्ञान हो गया, तो उसे अधिकरण सिद्धांत कहते हैं। जैसे वह दिन में भोजन नहीं करता, अब हमने सिर्फ इतना बोला था कि वह दिन में भोजन नहीं करता, इतनी स्टेटमेंट दी थी कि वह दिन में भोजन नहीं करता, अतः ज्ञान हो जाना कि वह रात में भोजन करता है। ऑब्वियस सी बात है, अगर वो दिन में नहीं कर रहा तो वह रात में भोजन कर रहा है, तो इसमें एक चीज से दूसरे का ज्ञान हो गया ना, कि हमारे को, हमने सिर्फ एक बात बताई थी कि वह दिन में भोजन नहीं करता, इसलिए उससे ज्ञान हो गया कि रात में वह भोजन करता है। या फिर हम अगर बोलें कि आ, रात्रि आ, रात्रि में सोना चाहिए, रात्रि में शयन करना चाहिए, तो इससे हमारे को ये पता चल जाएगा ना कि हमें दिन में शयन नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो इसमें भी ये क्या हुआ, अधिकरण सिद्धांत, एक विषय से दूसरे विषय का ज्ञान हो जाना, ठीक है। अब नेक्स्ट है ये वाला इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बच्चों को समझ नहीं आता, ठीक है। अब ये कैसा है, इसमें गिवन है अभ्य उपगम सिद्धांत। क्या है इसमें, क्या नाम है इसका, अभ्य उपगम सिद्धांत। शास्त्रार्थ, इसका इसकी डेफिनेशन देखते हैं पहले। शास्त्रार्थ में जब तक वादी एवं प्रतिवादी द्वारा प्रस्तुत सिद्धांत खंडित नहीं हो जाता तब तक उस सिद्धांत को मानना अभ्य उपगम सिद्धांत कहलाता है। मतलब हमने एक हाइपोथेसिस हमने एक हाइपोथेसिस रखी, एक सेकेंड, ठीक है, हमने एक हाइपोथेसिस ली, ठीक है। अब इसको या तो हमें प्रूव करना पड़ेगा कि ये ट्रू है, ठीक है, और या तो हमें फॉल्स कर, करना पड़ेगा, कि हमें प्रूव करना पड़ेगा या गलत है ये, तभी तो वो हमारा एक कंक्लूजन निकलेगा। अगर ट्रू हुई या फिर फॉल्स हुई तभी तो हम इसको एक थ्योरी या फिर लॉ बना सकते हैं, ठीक है। हमने एक हाइपोथेसिस तो ले ली, ठीक है, अब इसको हम जब तक खंडित नहीं करेंगे, खंडित मतलब इसको हम फॉल्स प्रूव नहीं करेंगे या फिर इसको एक्सेप्ट करने लायक इसको कंक्लूजन नहीं दे देंगे, तब तक ये हाइपोथेसिस ही रहेगी ना हमारी। तो अब आप इसमें इसमें हिंदी पढ़ो। शास्त्रार्थ में जब हम शास्त्र का अ, वर्णन करते हैं या फिर शास्त्र को पढ़ते हैं, में जब तक वादी मतलब जो टू द मोशन, कभी डिबेट देख अ, करते हो या फिर डिबेट सुनी होगी तो उसमें एक वादी होता है जो उसके लिए टू द मोशन बोलता है और एक फॉर द मोशन बोलता है। तो एक जो प्रो, प्रो बता रहा हो या फिर उसके कॉन्स बता रहा हो, कोई उसके एक जो इसके पक्ष में बोले, एक विपक्ष में बोलता है। तो शास्त्रार्थ में जब तक वादी एवं प्रतिवादी द्वारा प्रस्तुत सिद्धांत खंडित नहीं हो जाता तब तक उस सिद्धांत को मानना अभ्य उपगम सिद्धांत कहलाता है। या तो उस सिद्धांत को जो वादी यानी प्रत्य पक्ष द्वारा या विपक्ष द्वारा प्रूव कर दिया जाए या फिर उसका खंडन कर दिया जाए। जब तक ये दोनों चीजें नहीं हुई तब तक हम एक हाइपोथेसिस फॉलो करते हैं, उस हाइपोथेसिस को अभ्य उपगम सिद्धांत कहते हैं। क्या कहते हैं? अभ्य उपगम। इसको तुम अगर हिंदी में अपने यहाँ पे लिखना चाहो ना तो लिख लेना, हाइपोथेसिस होती है ये। ठीक है, ये मैं इसलिए एक्सप्लेन करती हूँ कि तुम्हारे हाइपोथेसिस का मतलब समझ आ जाएगा पर अभ्य उपगम का सिद्धांत का मीनिंग नहीं समझ आएगा, इसलिए मैं इंग्लिश में एक्सप्लेन करती हूँ हमेशा। शास्त्रार्थ में जब तक वादी एवं प्रतिवादी, मतलब जो एक वादी है जो उसके लिए बोल रहा है और प्रतिवादी मतलब जो उसके अगेंस्ट बोला है, द्वारा सिद्धांत खंडित ना हो जाए, उनके द्वारा जो हमने सिद्धांत लिया था वह खंडित नहीं हो जाता, मतलब उसको गलत प्रूव नहीं किया जाता, किया जाता, तब तक उस सिद्धांत को मानना अभ्युपगम सिद्धांत कहलाता है। जब हमने हाइपोथेसिस ली है उसको कोई फॉल्स प्रूव नहीं करता करता तब तक हम उसे ट्रू मान के एक सिद्धांत की तरह फॉलो करते रहते हैं। ठीक है, तो हम उसे अभ्य उपगम सिद्धांत कहते हैं। एक हमने हाइपोथेसिस ली, हम वेट कर रहे हैं उसका कि कोई आके हमारे को रॉन्ग प्रूफ करे, जब तक रॉन्ग प्रूफ नहीं होता तब तक हम बोलेंगे कि हमारा यही लॉ है, हम इसे ही मानेंगे। ठीक है, तो ये क्या हुआ हमारा अभ्य उपगम सिद्धांत। ठीक है, अब आज का टॉपिक हम यहीं पे रखते हैं और उसके बाद हम कल स्टार्ट करेंगे मौलिक सिद्धांत जो है हमारा, जो फर्स्ट ayurveda Nirupana का लास्ट पॉइंट जो है आ, क्या था वो, मौलिक सिद्धांत और उसका महत्व, हम कल वो स्टार्ट करेंगे। ठीक है, अब मैं रिकॉर्डिंग पॉज कर रही हूँ, फिर हम आपके डाउट्स लेंगे। ठीक है।